आज हम लोग बात करेंगे VidIQ vs TubeBuddy, दोनों में से कौन सा टूल अच्छा है, किसे यूज़ करना चाहिए, कब यूज़ करना चाहिए, सब कुछ आज के इस वीडियो में। हाय गाइस, मेरा नाम है Kripesh Adwani. यहाँ पर मैं डिजिटल टूल्स के रिव्यूज़ करता रहता हूँ। VidIQ और TubeBuddy दोनों ऐसे टूल है जिसको मैंने काफ़ी यूज़ किया है, काफ़ी टाइम से यूज़ किया है। दोनों के मैंने डेडिकेटेड रिव्यूज़ भी करके रखे इन डेप्थ, वो दोनों आपको आई बटन के ऊपर मिल जाएंगे। आज हम लोग दोनों को कंपेयर करने वाले हैं, कौन ज़्यादा अच्छा है, कौन से सिनेरियो में अच्छा है, कब किसको कौन सा टूल यूज़ करना चाहिए और बेस्ट वैल्यू कौन सी प्रोवाइड कर रहा है, कौन सी प्राइसिंग पे कौन सा अच्छा है, फ्री में कौन सा अच्छा है, ये सब मैं आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो बिना किसी डिले के हम लोग यहाँ पे शुरुआत करते हैं। सबसे पहले इन टूल्स का यूज़ किसको नहीं करना चाहिए। अगर आप लोग जो वीडियो बना रहे हो वही अच्छे नहीं है तो डजेंट मैटर आप लोग कोई भी टूल यूज़ कर लो, आपके वीडियोस रैंक नहीं करेंगे, उस पर व्यूज़ नहीं आएंगे। सो ये टूल सिर्फ आपको प्रोसेस में हेल्प करेंगे, बाकी आपको खुद ही करना है, ये टूल्स आपकी हेल्प नहीं करेंगे। Now that being cleared, अब हम लोग देखते हैं इसके फ्री वर्जन के बारे में। फ्री वर्जन किसका यूज़ करें, VidIQ का, TubeBuddy का। मेरे हिसाब से दोनों को ही यूज़ कर लो, दोनों की अपनी स्ट्रेंथ्स हैं। VidIQ को आप लोग keyword research के लिए, व्यूज़ पर आवर के लिए यूज़ कर सकते हो। TubeBuddy को आप लोग कमेंट सॉर्टिंग के टाइम पे यूज़ कर सकते हो। तो दोनों को यूज़ कर लो, दोनों फ्री है, ज़्यादा प्रॉब्लम जाएगी नहीं। और अगर आपको सिर्फ एक ही यूज़ करना है तो I recommend VidIQ use कर लो, वो ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा मेरी ओपिनियन में। बाकी दोनों को कैसे यूज़ करना है वो आपको मेरे डेडिकेटेड रिव्यूज़ में मिल जाएगा। keyword research की बात करूँ तो TubeBuddy में आपको यहाँ से मिल जाएगा। इसमें हम लोग यहाँ ऊपर जाएंगे, कीवर्ड एक्सप्लोरर पे जाएंगे, देन यहाँ पे हम लोग कीवर्ड टाइप कर देंगे बेस्ट वीडियो एडिटर। ये रहा हमारा कीवर्ड्स, यहाँ पर आ गए। VidIQ की बात करूँ तो VidIQ में भी यहाँ पर आपको ऊपर मिल जाएगा कीवर्ड इंस्पेक्टर के नाम से। देन यहाँ पर हम लोग कीवर्ड डाल देंगे बेस्ट वीडियो एडिटर। इस तरह से आप लोग यहाँ पे keyword research कर सकते हो। और VidIQ में यहाँ पर आपको सर्च वॉल्यूम भी बता देता है और बाकी जो कीवर्ड्स हैं उनकी भी यहाँ पे सर्च वॉल्यूम बता देता है। वहीं पर ही TubeBuddy में आपको सिर्फ मेन कीवर्ड की यहाँ पे सर्च वॉल्यूम बताता है एंड मेन कीवर्ड की इनका जो मंथली एस्टिमेट है वो आ रहा है अराउंड चार लाख का और जो इनका है वो आ रहा है अराउंड थर्टी फाइव थाउजेंड का। मेरे एक्सपीरियंस में VidIQ यहाँ पे ज़्यादा एक्यूरेट मुझे लगा है और ये लोग खुद का डेटा भी नहीं लाते हैं, ये लोग सोर्स करते हैं कीवर्ड टूल डॉट आई ओ से। प्लस यहाँ पे ये जो वीडियो सर्चेज जो मुझे रिकमेंडेशन दे रहा है ये इसकी सर्च वॉल्यूम नहीं बताता जब तक मैं यहाँ पर इसको सिलेक्ट नहीं करूँ। On the other hand VidIQ मुझे यहाँ पर सबकी सर्च वॉल्यूम बता देता है। तो जैसे मुझे यहाँ पे क्विकली एक सेकंड में पता चल गया कि बेस्ट वीडियो एडिटर से मैं इस कीवर्ड को अगर टारगेट करूँगा तो फिर मेरे ज़्यादा व्यूज़ आने के चांसेस यहाँ पे बढ़ जाएंगे। प्लस ये ट्रेडिशनल एसईओ टूल जैसा है, जैसे एचरेफ्स या ओबर सजेस्ट रहता है कि आपको सर्च वॉल्यूम दिख जाती है, कंपटीशन दिख जाता है, ओवरऑल स्कोर दिख जाता है, तो ये मुझे ज़्यादा कन्वीनियंट लगता है। ऑन द अदर हैंड यहाँ पर आपको वेटेड फीचर मिलता है। वेटेड हमें ये बताता है कि हमारे चैनल के हिसाब से हमारे कितनी चांसेस है इस कीवर्ड के लिए रैंक करने के लिए।
बेस्ट वीडियो एडिटर, क्योंकि मैंने वीडियो से रिलेटेड कोई वीडियोस नहीं बनाए हैं आज तक इस चैनल के ऊपर, तो इसने इसने मुझे यहाँ पे रिकमेंड किया है कि मेरे चांसेस यहाँ पर कम रहेंगे। यहीं पर अगर मैं पासवर्ड मैनेजर, वीपीएन, वेब होस्टिंग ये सब डालूँ तो मेरे चांसेस ज़्यादा रहेंगे, क्योंकि मैंने उसको एक्सटेंसिवली पहले से अपने इस चैनल पे कवर करके रखा है। तो अथॉरिटी देखता है ये, उसके हिसाब से बताता है वेटेड। और यहाँ पर आपको रिजल्ट्स देखने को मिल जाते हैं कि पहला टॉप पे कौन है। और हिस्टोरिकल में बेसिकली यहाँ पर आपको गूगल ट्रेंड से बता देता है कि इसका गूगल ट्रेंड चार्ट क्या रहा है। सो, मेरे एक्सपीरियंस में keyword research के लिए VidIQ यहाँ पर थोड़ा बेटर है। वीडियो ऑप्टिमाइजेशन की बात करूँ, on page SEO tag suggestion की बात करूँ तो VidIQ में यहाँ पर आपको नीचे जाना पड़ेगा। उसके बाद मुझे इसको बूस्ट करना पड़ेगा। जो मेरा प्लान है वो बूस्ट वाला है, हम लोग प्लान के बारे में अभी आगे बात करेंगे। और इसमें सिर्फ आपको अराउंड 40 वीडियोस मिलते हैं। तो अगर मैं यहाँ पे बूस्ट दिस वीडियो करूँ तब मुझे जाकर के यहाँ पे सजेशंस देता है कि मैं इन सारे टैग्स का यहाँ पे यूज़ कर सकता हूँ। एसईओ स्कोर भी दे देता है। और अगर मैं VidIQ की बात करूँ तो VidIQ में आप लोग नीचे जाएंगे और यहाँ पर ये सजेशंस दे देता है अनलिमिटेड वीडियोस के लिए, यहाँ पे कोई लिमिटेशन नहीं है। सजेशंस की बात करूँ तो जो इनके जो पहले वाले सजेशंस हैं और इनके जो पहले वाले सजेशंस हैं वो लगभग सेम ही है, ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। अब जैसे यहाँ पर मैं VidIQ में कीवर्ड्स डालता चलूँगा वैसे ही मुझे यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में भी सजेस्ट करता जाएगा कि आप इन कीवर्ड्स का यहाँ पे यूज़ करो। जैसे फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे डाल देता हूँ Canva Pro, Canva Pro review, what is Canva, Canva free versus Canva Pro. तो अगर यहाँ पे मैं ऊपर आता हूँ तो मुझे ये सजेस्ट करेगा कि आप इन कीवर्ड्स का अपने डिस्क्रिप्शन पे भी यूज़ करो और टाइटल में भी यूज़ करो। मुझे TubeBuddy में अभी फ़िलहाल ऐसा कोई सजेशन नहीं दिखा है, हालांकि TubeBuddy में आप लोग इनके एसईओ स्टूडियो का यूज़ कर सकते हो इस चीज़ के लिए। और इसमें जो एक मेन डिफरेंशिएटिंग फैक्टर है वो है इसका प्राइस पॉइंट। जो इसका प्राइस है वो अराउंड सेवन डॉलर्स वाले प्लान में आपको ये मिल जाएगा, लेकिन अगर आपको TubeBuddy पे चाहिए तो ये इसके लिए आपको यहाँ पे पे करना पड़ेगा अराउंड डॉलर फोर्टी अगर आपको ये बूस्ट वाला फीचर यूज़ करना है तो। मुझे पर्सनली यहाँ पे VidIQ ज़्यादा पसंद आता है, लेकिन प्राइस की बात करूँ तो TubeBuddy मुझे यहाँ पे ज़्यादा price to value ratio provide कर रहा है वीडियो ऑप्टिमाइजेशन के लिए, ऑन पेज एसईओ के लिए। ईज़ ऑफ यूज़ की बात करूँ तो दोनों ईजी है यूज़ करना। आपको कुछ फीचर्स को यहाँ पे सीखना पड़ेगा अगर आपको इसको एफिशिएंटली यूज़ करना है तो उसके लिए आपको अप्रॉक्स यहाँ पे सात दिन लग जाएंगे, लेकिन ईजी है इसको यूज़ करना, ज़्यादा टेक्निकल नो how की ज़रूरत नहीं है। मेरे एक्सपीरियंस में VidIQ यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा ईजी था, TubeBuddy was on a slower side, plus उसकी यूआई भी थोड़ी आउटडेटेड थी, तो VidIQ थोड़ा ज़्यादा ईजी है, but I will give this round a tie. Bulk editing की बात करूँ तो TubeBuddy is way better for bulk editing compare to VidIQ. VidIQ में भी आप लोग कर सकते हो, लेकिन TubeBuddy में जो एफिशिएंट प्रोसेस रहता है, जितनी जल्दी वो वीडियोस को लोड कर लेता है, रिप्लेस कर लेता है, सो कोई भी बल्क वाला काम करना हो तो TubeBuddy is excellent for that, चाहे वो कॉमेंट्स हो, चाहे वो वीडियो के कार्ड्स हो, एंड स्क्रीन हो, डिस्क्रिप्शन हो, सब कुछ के लिए TubeBuddy is really good. Learning curve की बात करूं तो मेरे एक्सपीरियंस में VidIQ यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा इजी था TubeBuddy से सीखने के लिए, लेकिन अगेन आप लोग दोनों में सात दिन दोगे तो सीख जाओगे दोनों को अच्छी तरीके से। दोनों के डिटेल्ड रिव्यू मेरे देख लेना, उसमें मैंने दोनों को अच्छे से सिखाया है, फीचर्स बताए हैं, वो सारे फीचर्स को यूज़ कर लेना, सीख जाओगे।
फिर बेस्ट टाइम टू पब्लिश दोनों में दिए हैं, लेकिन यूट्यूब हमें खुद ही बता देता है तो उसकी आपको ज़्यादा रिक्वायरमेंट नहीं पड़ेगी। मोबाइल ऐप्स की बात करूँ तो दोनों के ही कुछ खास अच्छे मोबाइल ऐप्स नहीं है। अगर आपको मोबाइल पे यूज़ करना है तो बेटर है कि इन टूल्स को परचेज ही मत करो। user interface की बात करूँ तो VidIQ was better. TubeBuddy का user interface outdated था, स्लो फील कर रहा था, कहीं कहीं पे लैग भी हो रहे थे। अब हम लोग बात करते हैं दोनों टूल्स के कुछ यूनिक फीचर्स के बारे में। VidIQ की बात करूँ तो यहाँ पर आपको व्यूज़ पर आवर मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छा लगा है मुझे। व्यूज़ पर आवर क्या है अगर अभी तक नहीं पता तो मेरा पहला वाला वीडियो देख लेना VidIQ वाला, उसमें मैंने डिटेल में एक्सप्लेन किया है व्यूज़ पर आवर क्या है। वो आपको फ्री वाले में भी मिल जाता है, उनके प्रो वाले में उसका हिस्टोरिकल एनालिसिस मिल जाता है। बेसिकली वो हमें बताता है कि एक घंटे में वीडियोस पे कितने व्यूज़ आ रहे हैं, इससे हमें पता चल जाता है कि उस टॉपिक पे हमें अभी इस टाइम पे वीडियो बनाना सही है कि नहीं। फिर यहाँ पर आपको स्टार्ट्स बार दे देते हैं ये लोग, हिस्टोरिकल एनालिसिस दे देते हैं कि पहले इस पे कितने व्यूज़ आ रहे थे, एक हफ्ते पहले का क्या था, एक साल के पहले का क्या था, वो हिस्टोरिकल एनालिसिस भी इंपॉर्टेंट रहता है। फिर यहाँ पर आपको अलर्ट्स मिल जाते हैं कि कौन से टॉपिक के ऊपर कोई वीडियो अभी ट्रेंडिंग चल रहा है। मान लो मैं यहाँ पर बनाता हूँ जॉब से रिलेटेड वीडियोस, तो मैं जॉब्स कीवर्ड से यहाँ पे एक अलर्ट सेट कर दूंगा, तो जब भी कोई जॉब वाला वीडियो ट्रेंडिंग पे जाएगा वो मुझे ऑटोमेटिकली उसका नोटिफिकेशन आ जाएगा कि अभी ये वाले जॉब वाले वीडियोस जा रहे हैं। या मान लो मैं फ्री कोर्सेज के रिलेटेड वीडियोस बनाता हूँ तो मैं फ्री कोर्सेज का यहाँ पे टैग डाल दूंगा, तो जब भी कोई भी ऐसा कोई वीडियो बनाएगा कि फ्री कोर्सेज वाला एक कोई वीडियोस यहाँ पे ट्रेंडिंग पे जा रहे हैं, लोग ज़्यादा सर्च कर रहे हैं, तो फिर मुझे इससे एक आइडिया मिल जाएगा एंड मैं क्विकली उस पर एक्शन ले लूँगा। TubeBuddy के यूनिक फीचर्स की बात करूँ तो यहाँ पे ए बी टेस्टिंग हम लोग कर सकते हैं थंबनेल के लिए। वो एक ऐसी चीज़ है जो मैंने किसी और टूल में नहीं देखी है। सी टी आर बहुत इंपॉर्टेंट है, तो अगर आपके थंबनेल से ज़्यादा व्यूज़ आते हैं तो TubeBuddy का ए बी टेस्टिंग वाला टूल अच्छा लगेगा। कमेंट मैनेजमेंट टूल जो इनका है, it is one of the best out there. Then यहाँ पर आपको क्लिक मैग्नेट भी मिलता है जो कि अभी बीटा में है, तो इसके बारे में अभी फ़िलहाल ज़्यादा बात नहीं करेंगे, वो अगेन मैंने डिटेल्ड वाले वीडियो में मैंने बात करी है उसके बारे में। तो I feel कि दोनों की अपनी स्ट्रेंथ्स है। अब इससे पहले मैं आप लोगों को बताऊं कि आपको कौन सा टूल यूज़ करना चाहिए किस किस प्राइस पॉइंट के ऊपर, मैं यहाँ पर आपको एक डिस्क्लेमर देना चाहूँगा कि दोनों ने मुझे यहाँ पे स्पॉन्सर नहीं किया है। जो भी मैं बता रहा हूँ वो मेरी खुद की पर्सनल ओपिनियन है। हालांकि अगर आप लोग मेरे नीचे दिए गए लिंक से यहाँ पे परचेस करोगे तो मुझे थोड़ी कमीशन मिलेगी बिना कुछ आपके एक्स्ट्रा कॉस्ट को पे किए हुए। इनफैक्ट यहाँ पर आपको एक महीने का Free Trial मिलेगा, तो आप लोग खुद दोनों यूज़ करके यहाँ पे डिसाइड कर सकते हो कि कौन सा आपको यूज़ करना चाहिए। अब बात करते हैं हम लोग इसकी प्राइसिंग की, कौन सा प्लान किसको लेना चाहिए। तो दोनों के फ्री प्लान्स तो आते ही हैं। पेड प्लान्स की बात करूं तो शुरुआत VidIQ की होती है 7.50 से, इसका जो बूस्ट प्लस वाला प्लान है वो किसी काम का नहीं है। तो यहाँ पर मेनली हमें दो प्लान्स देखने को मिलते हैं। TubeBuddy में हमें रेंज वही मिलती है, लेकिन यहाँ पर बीच में भी इन्होंने एक प्लान डाल दिया है 15.20 डॉलर का। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं अगर आपको बिगनिंग वाला प्लान लेना है तो कौन सा अच्छा है 7.220 डॉलर्स के लिए। तो यहाँ पर आपको keyword research बेसिकली मिल जाती है एंड यहाँ पर भी आपको keyword research मिल जाती है इनके प्रो वाले प्लान पे। लेकिन मेरे एक्सपीरियंस में keyword research के लिए VidIQ ज़्यादा बेटर था, तो अगर आपको keyword research के लिए चाहिए तो आप इनका ये वाला प्लान ले लो 7.50 के लिए, वो ज़्यादा बेटर रहेगा। प्लस आपको हिस्टोरिकल एनालिसिस भी मिल जाएगा, वीपी का, व्यूज़ पर आवर का। और अगर आपको ऑन पेज एसईओ चाहिए कि कीवर्ड्स वो आपको टैग्स में सजेस्ट करे, उसके लिए आप लोग ये प्रो वाला ले लो अगर आपको वो ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। TubeBuddy का स्टार वाला प्लान तब अच्छा है जब आपको बल्क प्रोसेसिंग करनी हो। अगर आपके खूब सारे वीडियोस हो, आप लोग खूब सारे वीडियोस वगैरह बनाते रहते हो, उसको आपको इंटरलिंक करना है, तो फिर इनका ये स्टार वाला प्लान आप लोगों के लिए अच्छा रहेगा। अब बात आती है टॉप टियर प्लान की, डॉलर फोर्टी में कौन सा प्लान ले। VidIQ तब लो जब आपको उसका ऑन पेज एसईओ चाहिए, बूस्ट वाला फीचर आपको चाहिए। आपको यहाँ पर इनका जो बल्क एसईओ वाला ऑप्टिमाइजेशन है वो भी मिल जाता है। अगर आपको ये चाहिए तो फिर आप लोग VidIQ लो। अगर आपको ए बी टेस्टिंग करनी है, अगर आपको अपना सी टी आर बढ़ाना है, तब फिर इनका लेजेंड वाला प्लान लो, it is worth it. अगर आपके वीडियो ज़्यादा हैं, अगर आपका सी टी आर कम आ रहा है, अगर आप लोग कंफ्यूज हो कि कौन से थंबनेल डालने चाहिए, तो फिर जो इनका ए बी टेस्टिंग वाला टूल है वो काफ़ी हेल्पफुल रहेगा आप लोगों के लिए। हालांकि VidIQ बूस्ट में आपको ऑन पेज के साथ यहाँ पर एक और चीज़ मिलेगी, वो रहेंगे trend alerts. Now let's sum this up. VidIQ को हमें कब लेना चाहिए? अगर आप लोग बना रहे हो ट्रेंडिंग टॉपिक्स के ऊपर वीडियोस, तो फिर जो इनका अलर्ट वाला फीचर है वो डेफिनेटली वर्थ इट है। आपको एक ही बार में आप लोग उसके पैसे वसूल कर लोगे। जैसे ही आपको कोई भी आपको पता चला कि ये वाला वीडियो ट्रेंडिंग पे जा रहा है, आपने उस टॉपिक को कवर कर लिया and boom, you are all good to go. फिर keyword research के लिए I personally like VidIQ। इनका जो सर्च वाला फीचर है वो मुझे अच्छा लगता है। जो लोग कीवर्ड वॉल्यूम देते हैं वो मुझे बेटर लगता है कंपेयर टू TubeBuddy, या फिर जो इनफैक्ट जो दूसरे भी टूल्स होते हैं जैसे कि एचरेफ्स वगैरह हो गया, वो गूगल के लिए सही है, लेकिन यूट्यूब के लिए I think VidIQ थोड़ा ज़्यादा बेटर है। Now keyword research में आपको कोई भी करेक्ट एस्टिमेट नहीं दे सकता है, लेकिन मेरे एक्सपीरियंस में मेरी वीडियोस के लिए VidIQ मुझे थोड़ा ज़्यादा बेटर लगा है। फिर कॉम्पिटिटर इंटेलिजेंस VidIQ में ज़्यादा अच्छी है। अगर आपको देखना है कि दूसरे चैनल पे कौन से वीडियोस पे ज़्यादा व्यूज़ आ रहे हैं एट प्रेजेंट, उसके लिए आप लोग इनका कॉम्पिटिटर इंटेलिजेंस वाला टूल यूज़ कर सकते हो। फिर TubeBuddy हमें कब लेना चाहिए? अगर आपको बल्क प्रोसेसिंग करनी है, अगर आपके खूब सारे वीडियोस हैं, अगर आपको एडिट करना है, अगर आपको इंटरलिंक करना है, तो फिर TubeBuddy is good. और अगर आपको ए बी टेस्टिंग वाला फीचर चाहिए तो वो तो सिर्फ TubeBuddy में ही है, तो उसके लिए भी आप लोग TubeBuddy यूज़ कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे पर्सनली कौन सा टूल यूज़ करता हूँ? मैं तो दोनों ही यूज़ करता हूँ, क्योंकि मेरा तो काम ही यही है कि टूल्स को यूज़ करना, टेस्ट करना। तो मेरे पास यहाँ पे दोनों टूल्स है, दोनों के यहाँ पे टॉप टीयर वाले प्लान्स हैं। अब कौन सा टूल मैं कितने परसेंटेज यूज़ करता हूँ वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो VidIQ को मैं यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा यूज़ करता हूँ मेरे केस के लिए, मेरे सिनेरियो के लिए। अप्रॉक्स 65% मैं यहाँ पे VidIQ का यूज़ करता हूँ keyword research वगैरह करने के लिए, बूस्ट वगैरह करने के लिए। और जो बाकी बचा हुआ है उसके लिए मैं TubeBuddy का यूज़ करता हूँ। TubeBuddy का ए बी टेस्टिंग में यूज़ करता हूँ। और जो बल्क एडिटिंग है वो तो एक ही बार ज़रूरत पड़ती है हमें, उसकी रोज़ ज़रूरत तो पड़ती नहीं है। अब अगर कोई एक ही टूल होता जो मैं परचेज़ कर पाता तो मैं कौन सा यूज़ करता? तो मैं यहाँ पे VidIQ प्रेफर करता, क्योंकि जैसा कि मैंने कहा कि मैं 65% ऑफ द टाइम्स यहाँ पर VidIQ यूज़ करता हूँ, तो मैं VidIQ की तरफ जाता। हालांकि बल्क ऑप्टिमाइजेशन के लिए शायद से मैं एक महीने के लिए ट्रायल ले लेता TubeBuddy का, लेकिन बल्क ऑप्टिमाइजेशन मेरा VidIQ में भी हो जाता है, उतने अच्छे से नहीं होता लेकिन हो जाता है। और TubeBuddy एक और रीज़न है कि मैं TubeBuddy इसलिए भी नहीं लेता क्योंकि TubeBuddy मुझे स्लो लगा है, वेबसाइट उनकी लोड होती रहती है, तो क्योंकि वो स्लो है इसीलिए भी मैं यहाँ पे TubeBuddy प्रेफर नहीं करता। सो आई होप आपको यहाँ पे क्लैरिटी मिल गई होगी कि कौन सा टूल किस सिनेरियो के लिए ज़्यादा अच्छा है। मैं आपको ये रिकमेंड करूंगा कि आप लोग दोनों टूल्स यूज़ कर लो, दोनों के Free Trial के लिंक्स आपको मिल जाएंगे। आप लोग 30 दिन तक दोनों टूल्स को यूज़ करके देखो, जो भी मैंने फीचर्स आपको ऊपर बताए उनको यूज़ करके देखो, कीवर्ड्स को यूज़ करके देखो, अलर्ट्स को यूज़ करके देखो, बल्क ऑप्टिमाइजेशन, A/B टेस्टिंग, सबको यूज़ करके देखो एंड देन आइडेंटिफाई करो। जैसे मैंने अपना परसेंटेज आइडेंटिफाई करा है, आप लोग भी वैसे आइडेंटिफाई कर सकते हो कि यार मुझे TubeBuddy मैं यहाँ पे ज़्यादा यूज़ कर रहा हूँ, 60% यूज़ कर रहा हूँ, 70% यूज़ कर रहा हूँ, तो TubeBuddy मेरे लिए ज़्यादा अच्छा है। वाइसा वर्सा मैं यहाँ पे VidIQ ज़्यादा यूज़ कर रहा हूँ तो VidIQ मेरे लिए ज़्यादा अच्छा है, तो मैं VidIQ पे इन्वेस्ट करूँगा। या फिर आपको एक महीने के बाद कहीं से भी कुछ भी ऐसा नहीं लग रहा कि यार ये तो मैं मैनुअली भी कर सकता हूँ, इसके लिए मुझे टूल की रिक्वायरमेंट तो है ही नहीं, तो फिर दोनों को कैंसिल कर देना। तो कंफ्यूज हो तो दोनों को यूज़ करके देख लो, ट्रैक करके देखो कि कहाँ से आपको कितने रिजल्ट्स मिल रहे हैं। रिजल्ट्स मिल रहे हैं तो कंटिन्यू रखो, नहीं मिल रहा है तो कैंसिल कर दो। So that's all for this one. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो उसको थम्स अप दे दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए। And I will see you guys in the next one. Good bye.